मैं डॉक्टर संगीता सक्सेना प्रिंसिपल गॉर्मेंट महिला पॉलिटेक्निक कॉलेज बिकानेर। आज मैं वीडियो लेक्चर के माध्यम से प्रतमवर्स टेक्स्टाइल डिजाइन के सब्जेक्ट इंट्रोड़क्शन टू टेक्स्टाइल कोज संख्या टीडी वन टू टू ट्री के यूनिट चार डैफिनिशन और डिफरेंट टाइप आफ फैब्रिक के बारे में बताने ज जा रही है जैसा कि हम सभी को पता है कि टेक्स्टाइल में के बारे में जब भी हम अध्यन करते हैं में डिफरेंट प्रिकार के फाइबर और फाइबर से यान और यान से फैब्रिक बनाने के बारे में चर्चा होती है तो इस टॉपिक के अंतरकर हमें डिफरेंट फैब्रिक के बारे में पता करना है जो की सामानिता हमें प्रियोग में उसको प्रियोग करते हैं तो जो definition of different type of fabric है इसके अंदर कुछ ऐसी properties उन वस्तरों में होती है कि जो की आवश्यक होती है जैसे कि breathability यानि कि breathability का मतलब यह होता है कि उसके उस कपड़े की quality में ऐसा porous होना चाहिए कि ताकि हवा का अंदर बाहर और निकलना easy हो सके कपड़े का weight है, drap है, durability, rita, softness, उसकी कोमलता और उसकी बनावट यह सारे चीज़े किसी भी वस्तर के लिए होती है इस विशा के अंतरगत मैं आप लोगों को बताऊंगे टैफिटा वस्तर, वायल, औरगंडी, शिफान, कैंब्रिक, डेनिम, पॉपलिन, रुबिया, लॉन क्लोथ, फलालेन आज मैं आप लोगों को इस वीडियो लेक्शर के मार्दियम से टैफिटा, वायल और और औरगंडे वस्तर के बारे में बताऊंगे टैफिटा वस्तर किसपी फैब्रिक होता है, जो कि प्लेन वुविन, अधिकांशता सिल्क धागे से बना हुआ होता है मैं आपनों के एक चीज और बताना चाहूंगे, कि किसी भी वस्तर निर्माण में कुछ चीज़ें आवश्रक होती है जो कि मुखिता उस फैब्रिक के बारे में जानना आवश्रक होता है जैसे कि वो फैब्रिक किस धागे से निर्मित है और उसका वयन क्या है, यानि कि वीब कौन से है और साथ ही उसकी क्वालिटी क्या है तो इसके बारे में यहाँ पर जो टैफिटा वस्तर है, देखेंगे कि आप एक तो यह फैब्रिक कड़ा होता है साथ ही प्लेन वीब में होता है, यानि कि प्लेन वयन होता है और अधिकांशता सिल्क धागे से बना होता है साथ ही इसके अलावसल के अलावा हम इसमें पॉलिस्टर, नायलॉन, एसिटेट तथा अन्य सिंथाटिक फाइबर का भी प्रियोग कर सकते हैं टेटा फैबरिक की जो चमक होती है वो काफी अच्छी होती है और इसका वजन वैरी करता है अर्थात कम से मेडियम से लाइट से मीडियम होता है ठीक है और इसकी जो शेरनिस क्वालिटी होती है यानि कि जो turn होने की quality होती है उसका जो level है वो fiber की quality के उपर depend करता है और साथ ही जो उसकी weave की tightness है यानि कि उसकी firmness है उसके उपर इसकी जो shareness quality है वो depend करती है तो आप लोगों ने देखा कि mainly choices है वो क्या था taffeta एक तो silk धागा होता है जाला तर तो silk से बना हुआ होता है plain woven fabric होता है ठीक है फिर आते है कि यह इसका जो सबसे पहले produce किया गया था वो 12th century में Middle East में इसका production शुरू हुआ था यह Persian taffeta शब्द से इसका derived हुआ है जिसका meaning है crisp crystal woven fabric यह taffeta silk दो तरह से होता है piece dead taffeta जो कि soft होता है और अधिकांशता इसका प्रयोग lining के लिए किया जाता है दूसरा आता है yarn dye taffeta yarn dye taffeta तुलनात्मक रूप से stiff होता है और अधिकांशता इसका जो प्रयोग है वो evening dresses के लिए किया जाता है एक अन्य प्रिकार का taffeta भी हो इसे कि हम paper taffeta कहते हैं यह extremely thin होता है पतला होता है तथा यह crisp होता है टाffeta fabric plain weave fabric है तथा यह single weft thread going over and under a single warp thread कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि इस taffeta fabric में जो इसकी बुनाई होती है वो single warp और weft thread के उपर नीचे यानि की up and down द्वारा तयार होता है जिससे की check board pattern कि यह silk fabric है और इससे जो gown तयार किया गया है काफी अच्छा और सुन्दर gown है beautiful gown है इसकी चमक आपको देखने में लग रही है काफी अच्छी चमक है तो आपर हम देखते हैं कि जो है कि evening gown के लिए भी किया जाता है जो कि काफी सुन्दर होता है और यह काफी soft होता है और decorative भी fabric होता है पेराशूट्स के लिए भी पीर्टाइट सिल्क टैफिटा का प्रियोग वोर्ड वोर्ड सेकेंड के समय पेराशूट्स बनाने के लिए भी इसका प्रियोग किया दूँ तो यह रहा टैफिटा वस्त्र, वाइल फैब्रिक, नेक्स्ट रम देखते हैं वाइल फैब्रिक की बारे में, वाइल फैब्रिक पुछो आप लोगों ने सामाने तर देखा होगा, कि उसका काफी सॉफ्ट होता है, और उसको काफी थिन भी होता है, तो वाइल फैब्रिक इसमें यूज़ करते हैं। कि जो हवा का पास होने की जो capacity होती है वो इसमें काफी अच्छी होती है इसलिए इसका प्रियोग summer fabric के लिए काफी उप्युक्त माना जाता है ये different colors and prints में प्राप्त होता है और इसके color और जो design होते हैं वो भी summer के recordings होते हैं जो की काफी comfortable होते हैं और अपने पहनने में और दे angiometrical patterns अधिकांशता यूज़ किये जाते हैं cotton wild fabric जो है summer में एपरल यानि की पहनने के वस्तरों के लिए अधिकांशता प्रियोग किया चाता है जो इसके विशेशता है यानि की characteristics है वो अधिकांशता ये fabric बहुत ही light rated होता है और इसी कारण ये spring और summer outfit के लिए परिधान के अत्यांत उप्योगी माना चाता है वाइल टर्म्स फ्रेंच वर्ड वेल से आया हुआ है जो की 100% cotton या cotton and linen blends के द्वारा बनाया गया है इसके द्वारा भी हवा यानि की जो breathability capacity है वो काफी अच्छी होती है और साथ ही जिस समय गर्मी बहुत सादा पढ़ती है उस समय के लि बहुत ही comfortable होता है यूज किया जाता है fine textures होने के कारण इससे line garments के लिए भी हम प्रयोग करते हैं यानि की अस्तर के कपड़ों के लिए भी feature of wild fabric wild fabric के कुछ features है जैसे की वह plane होता है इसकी wave काफी tight होती है यानि की form काफी अच्छा होता है silky और soft finish होता है light wrapping होती है stretch नहीं होता है slightly transparent भी होता है crisp और वायरी होता है लेकिन जो वायर इसमें दिखता है वो thin होता है लेकिन वो strong होता है stiff कड़ा होता है लेकिन flexible होता है इसका प्रियोग विस्तार है काफी ज़्यादा किया जाता है लेकिन ये apparel और home decor के लिए अधिकांश्तर किया जाता है साथे इसका प्रियोग कई तरह से craft projects के लिए करते हैं जैसे की pillow case, cushion covers, doll dresses इत्यादी के लिए भी इसका प्रियोग किया जाता है ये कुछ wild fabrics हैं देख रहे होंगे आप लोग इसका summer's के according यानि कि गर्मी में पहनने जाने के according इसके colors पे कितने soothing हैं कितने अच्छी हैं कि ताकि वो दिखने में भी और पहनने में भी काफी comfortable महसूस होते हैं ये रहा wild plain fabric है ये colored wild fabric के कुछ samples हैं इसके अंदर ये printed wild fabric है और ये polka dots है polka dots मतलब ये होता है कि dot को design के अनुसार उसको अरेंज किया आता है geometrical pattern में उसको अरेंज करके इस तरह के design बनाई जाए next fabric है और गंडी और गंडी फैब्रिक ये भी एक तरह का वस्त्र है ये फैब्रिक थोड़ा stiff होता है transparent होता है और ये कड़ा भी होता है इसके drapping काफी अच्छी होती है और गंडी light weighted fabric है cotton fabric है और plain weave द्वारा बनाया जाता है इसका कपड़ा काफी fine tightly twisted single yarn द्वारा बना होता है ठीक है इसका मतलग क्या हुआ कि जो और गंडी फैब्रिक है light weighted होता है और जो इसका यान है धागा है वो single twisted यानि कि जो single yarn होता है वो काफी twist करके बना जाता है और उसके द्वारा ही इसका निर्मान किया आता है cotton organic crisp होता है और साथ ही इसके जो wrapping है जो ये gather होता है इसके pleated और sheared quality काफी अच्छी होती है ये इस तरह का fabric strip भी होता है ये पतला होता है low yarn count होने के कारण ही ये transparent भी होता है हलका सा transparency इसके अंदर दिखती है है ना समान wild fabric और जो wild के समान जो fabric होता है यानि कि similar to wild fabric और गंडी durable होता है और इसकी finish भी काफी अच्छी होती है इसकी जो washing के पश्याद भी इसकी crispness थोड़ी maintain रहती है क्योंकि इसे जो है कुछ wild fabric को permanent finishes के द्वारा भी तयार किया जाता है और temporary finishes भी दे जाती है जो की washing के पश्याद धीरे धीरे कम होता जाता है इस organic fabric को किसी अन्य fabric के साथ भी हम मिला कर बना सकते है जिससे कि जो quality जैसे कि कुछ apparel garments होते हैं जिसको बनाना होता है उसके अंदर अगर हम lining fabric को मिला कर इस fabric को बनाते हैं तो उसकी quality improve हो जाती है और कपड़ा पहनने में और use करने में भी easy रहता है तो यहाँ पर यह पताया जा रहा है कि इस fabric को हम single या अन्य fabric के साथ मिला कर भी इसको हम बना सकते हैं इस fabric में wrinkles और crushes यानि कि इसमें जो salvate हैं वो जल्दी पढ़ जाती हैं लेकिन इसको अगर हम hot iron के द्वारा press करते हैं तो यह चिकना भी हो जाता है और यह जल्दी हट भी जाता है जो wrinkles पे होते हैं और कभी कभी लोग औरगंजा फैब्रिक से इसको confuse करते हैं कि यह औरगंजा और औरगंडी क्या एक ही फैब्रिक है लेकिन औरगंजा फैब्रिक क्या होता है वो man made या silk fiber से निर्मित होता है और यह भी crisp और plain weave फैब्रिक द्वारा characteristics of cotton औरगंडी फैब्रिक यानि कि cotton औरगंडी फैब्रिक की विशेशता हैं क्या है यह है टैटली twisted yarn से बना होता है यह stiff crisp होता है इसकी crispness इसकी finishing के उपर depend होता है starch और calendar के द्वारा इसकी finishing दे जाती है कभी कभी यह finishing wash के द्वारा हर जाता है permanent crispness के लिए इसको chemical finish दे जाती है जो की permanent इस पे रहता है औरगंडी फैब्रिक में wrinkles जल्दी आ जाता है अता इसे wrinkles free finishes भी इस पे apply किया जाता है जिससे की इसकी जो wrinkles है वो permanent remove हो जाते हैं नहीं आते हैं fabric transparent fine hand shared होता है इसका प्योग अधिकांशता, furnishing और garments के लिए किया जाता है यहाँ पर आप देखेंगे औरगंडी फैब्रिक के लिए यह plane औरगंडी फैब्रिक है इसके stiffness आप देखरें कहीं भी इसके अंदर किसी भी तरीके की wrinkles नहीं है इसके pleats हो है कि इपनी अच्छी है यानि कि अगर हम इसके pleats आलते wrinkles तो आ जाते हैं यहाँ पर लेकिन pleats एक पर अगर डल जाता है तो खराब नहीं होता है transparences देखिए आप इसके पीछे का जो हाथ का texture है वो इसके कपड़े के surface पर से दिखाई दे रहा है यह तो रहा plane fabric यहाँ पर फैब्रिक को सूट और दुपट्टा बनाए गया है दुपट्टे जो सूट है सूट में हमने जैसे पहले आपको और गंडी फैब्रिक में बताया किसी अन्य फैब्रिक के साथ मिलाकर बनाया जा सकता है तो यहाँ पर lining के रूप में प्रियोग करके इस कुर्टा को बनाया गया है और यह चुणनी देखे कितनी अच्छी लग रही है और गंडी की क्योंकि यह stiff होता है और दिखने में भी अच्छा रहता इसके pleats से जल्दी बिगड़ती नहीं है तो यह रहा और गंडी, plain fabric और suit और दुपटा fabric तो यह रहा आज हमने आप लोगों को तीन तरह के कपड़े के बारे में बताया जो कि टैफिटा, वायल और और गंडी तो मेरी समझ से आप लोगों को अगर market में जाते हैं कपड़ा देखने के लिए तो पहचानने में एक बार आप उसको देख के समझ सकेंगे कि यह किस तरह का fabric है और किस तरह के वत्र निर्मान के लिए किस तरह के fabric का प्रियोग किया जाना उचित होगा अतह आप लोगों को chain करने में काफी सुधा होगी Thank you very much